नमस्कार दोस्तों, आज मैं फेसबुक के ऑडियो लाइव में आपके साथ हूँ। आप जानते हैं कि मुझे नए नए प्रयोग करना अच्छा लगता है। तो अभी कुछ साथियों का मैसेंजर में मैसेज आया था कि आज आपने शाम में वीडियो नहीं किया। और दरअसल आज मैं छुट्टी पर था, तबीयत थोड़ी ख़राब थी, नासाज थी, और इस वजह से मैं सोचा कि आज मैं आप लोगों को एक सरप्राइज़ दूं। फेसबुक पर हम ऑडियो करते हैं। आप मेरे एक दोस्त ने, प्रवीण जी हैं, दोस्त हैं मेरे, आ, हमारे पब्लिशर भी हैं, उन्होंने एक मुझे बुक का कवर भेजा। अभी जो बुक का कवर है वो बहुत तकलीफदेह है। एक पब्लिशर है, आप देखेंगे वामपंथ ने की जो पूरी तैयारी होती है वो कितनी मजबूत होती है। जगरनॉट करके एक पब्लिकेशन हाउस है, बहुत बड़ा पब्लिकेशन हाउस है, आप सब जानते हैं। एबीपी न्यूज आप देखते हैं। एबीपी न्यूज के जो मालिक हैं अवीक सरकार, उनकी बेटी का ये पब्लिकेशन हाउस है। तो समझ सकते हैं टोन वामपंथी ही होगा। टोन ही नहीं है, पूरा ही वामपंथ है। असल में उस एक वो किताब ला रहे हैं, the birth of काली, और सिर्फ वही नहीं ला रहे, इस समय हमारे जो पौराणिक आख्यान हैं, हमारी जो पौराणिक कथाएं हैं, उन सबको विकृत विकृत करने का एक संगठित प्रयास जारी है। हम उसको माइथोलॉजी कह देते हैं, मिथक कह देते हैं। हम खुद ही अपनी चीज़ों का सम्मान नहीं करते तो दूसरे तो नहीं ही करेंगे। और जो मैकाले ने सोचा था कि भारत की संस्कृति को अगर ख़त्म करना है तो उसके जो यूथ हैं उसके माइंड को पॉल्यूट कर दो। मैकाले ने बहुत पहले सोचा था और वो प्रयास अभी भी जारी है बड़े स्तर पर। The birth of काली किताब है जगरनॉट पब्लिकेशन का, और अनीता शिवकुमारन हैं, कोई लेखक लेखिका हैं, वो लिखती हैं। किताब का भी कवर ही देखा है मैंने। देखिए उसका टोन देखिए, उस किताब के पीछे है how exactly did Draupadi share a one room hut with her five husband.
What what kept Sitai, Sita को सीताई लिखा गया है। What kept Sitai occupied when Ravana was not hunting deer and demons. Ram को रामना लिखा गया है। मिथक को कैसे बिगाड़ा जाता है? अभी नरेंद्र कोहली जी का एक मैं साक्षात्कार सुन रहा था। नरेंद्र कोहली जी से हम सब परिचित हैं। पौराणिक आख्यानों में अगर नए सिरे से उसको पढ़ना है आपको, तो राम की जो पूरी कथा है वो नरेंद्र कोहली जी से बेहतर किसी ने नहीं लिखी मॉडर्न समय में। विवेकानंद पर नरेंद्र कोहली जी से अच्छा किसी ने नहीं लिखा। नरेंद्र कोहली जी कहते हैं कि अमीश त्रिपाठी ने मेरे पास सीता की जो राम इक्ष्वाकु सीरीज है वो भेजा रिव्यू जानने के लिए। मैंने कहा, ये नरेंद्र कोहली जी के शब्द हैं, मैंने कहा अमीश कुछ अच्छा नहीं कर सकते हो तो कम से कम हमारी संस्कृति को बिगाड़ तो मत। तुम दिखा रहे हो कि सीता के जो चाचा हैं वो उसकी हत्या करना चाहते हैं, बताओगे कहाँ कहाँ लिखा है ऐसा? तुम दिखा रहे हो, तुम लिख रहे हो कि सीता बचपन में हनुमान के साथ खेलती थी, हनु भैया हनु भैया करके। कहाँ लिखा, किस रामायण में लिखा है ये? अगर तुम अपनी कथा ही कहनी कहना चाहते हो तो कैरेक्टर के नाम क्यों नहीं बदल देते? राम की जगह कुछ और करो, सीता की जगह कुछ और करो। प्रसिद्धि तो तुम रामायण पर लिख कर पाना चाहते हो, लेकिन बिगाड़ तुम पूरी संस्कृति को रहे हो। ऐसे ही बहुत सारे विवाद रामायण को लेके गाहे बजाहे लोग खड़ा करते हैं। असल में जो जनक की परंपरा है वो मैं अभी एक और किताब लिख रहा हूँ, छोटा छोटा आपको मैंने राजयोगी में भी जनक की परंपरा के बारे में बताया। जनक एक राजा नहीं थे। जनक की पूरी परंपरा में चौवन राजा हुए हैं और सब जनक ही हैं। महाभारत के बाद जब युद्ध की विभीषिका शांत हुई और समाज में उथल पुथल था, अष्टावक्र भी जनक की ही राज्यसभा में गए थे। याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद भी जनक की राज्यसभा में ही हुआ था। राम ने जनक की पुत्री सीता से ही शादी की थी, स्वयंवर सीता का हुआ था। तो जनक की पूरी परंपरा है, जनक चौवन फिफ्टी फोर चौवन राजा हैं, अलग अलग परंपरा है। अमीश त्रिपाठी ने उस परंपरा पर चोट किया। अमीश त्रिपाठी ने अभी हाल में अभी वो एक सुहेल देव पर वो लेकर आ रहा है कथानक, जिस पर अभी विवाद हो गया है और जो अभी रुक गया है।
आप बहुत सारे लोग, मैंने लिखा तो बहुत सारे लोग मेरा विरोध कर रहे थे। देवदत्त पटनायक को लीजिए। देवदत्त पटनायक ये साबित करते हैं कि महाभारत पहले हुआ, रामायण बाद में हुआ। आपकी पूरी जो अंग्रेजी में कही क्रोनोलॉजी, आपके पूरे युग का बोध, सतयुग से कलयुग तक पूरे युग के बोध को खत्म कर देता है देवदत्त देवदत्त पटनायक। लेकिन जब हम बात करते हैं तो हमारे ही कुछ लोग हैं जो वो लिख रहे हैं, आपको क्या दिक्कत है, वो इसी बहाने अब हमारी संस्कृति का प्रचार कर रहे हैं। असल में ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने घर में गीता को, रामायण को लाल कपड़े में बांध कर रख दिया है। ये वो लोग हैं जो महाभारत अपने घर में नहीं रखते, कहते हैं भाइयों में झगड़ा हो जाएगा। जिन घरों में महाभारत नहीं है वो भाई कितने जुड़े हैं, हर घर टूट रहा है, ये समझने की जगह अगर हम महाभारत रखेंगे तो भाइयों में दरार आ जाएगा। आपको वेस्टर्न थॉट ने धीरे धीरे आपके दिमाग में एक इंजेक्शन दिया है जहर का। गीता हम नहीं पढ़ते, कहते हैं गीता की कहानी मोक्ष से जुड़ी है, मरते वक्त पढ़ेंगे। गीता के पश्चिम इस पर इतना इतना शोध कर रहा है, करता रहा है। तो जब आप लाल कपड़ा से अपनी संस्कृति को बांध देंगे तो आपकी संस्कृति कमजोर होगी, दूसरे लोग हमला करेंगे और आप उसी के अधकचरे ज्ञान को कहेंगे भाई साहब कोई बढ़ा तो रहा है, वो कूड़ा बढ़ा रहा है, वो आक्रमण कर रहा है। जैसे एक उदाहरण लीजिए कि हमारे दो हाथ हैं और हम अपने एक हाथ को बांध कर रख देते हैं। पंद्रह दिन बाद हम उस हाथ को खोलते हैं, उस हाथ में जान नहीं रह जाएगी। आप सबने उस लाल कपड़े में जो हमारे पौराणिक आख्यानों को बंद कर दिया है, वो धीरे धीरे दम तोड़ रही है। मैं उपनिषद की बात करता हूं। महाभारत का काल था, समाज में उथल पुथल था, तो बहुत उथल पुथल था। मौत के बारे में जानना, ब्रह्म के बारे में जानना, परमात्मा के बारे में जानना, समाज में उपनिषदों की वहीं से रचना हुई। वेदांत कहते हैं, वेद का आखिरी भाग, वेद का ज्ञान खंड। वेदांत हमारे जो उपनिषद हैं 108, जिसमें से आदिशंकर ने करीब ग्यारह, दस ग्यारह का भाष्य किया है। तो हम उपनिषदों पे बात नहीं कर पाते क्योंकि हम नहीं जानते। हम पुराण पे बात नहीं कर पाते। पुराण में हमारे राजा जो पृथु हैं, वहां से कहानी शुरू होती है, पूरा वंश वृक्ष है, हम बात नहीं करते। हमने जड़ काटने के लिए अपना ही जड़ पश्चिम के हिसाब से काटा है। पश्चिम ने हमारे पुराणों का मजाक उड़ाया, हमने भी उसका मजाक उड़ा दिया, क्योंकि पश्चिम को पता था कि पुराणों में भारत का इतिहास है। हमने अपने इतिहास का मजाक उड़ा दिया, और हमने नहीं उड़ाया, लोकमान्य तिलक जैसे लोगों ने, रामधारी सिंह दिनकर जैसे लोगों ने, उन सबको भी वेस्टर्न थॉट के असर में वो ऐसे आ गए कि आप देखिए लोकमान्य तिलक, उनकी गीता रहस्य आप पढ़ेंगे, अद्भुत लाजवाब। लेकिन लोकमान्य तिलक आर्य द्रविड़ के उसी पश्चिम की थ्योरी के चक्रव्यूह में फंस गए थे। लोकमान्य तिलक ने भी माना कि आर्य उत्तरी ध्रुव से आए भारत में, वो भारत के मूल नागरिक नहीं थे। लोकमान्य तिलक से पूछा गया कि उत्तरी ध्रुव में से कहाँ से आ गए, घोड़ा तो वहां होता नहीं और आर्य तो यहाँ रथ की सवारी कर रहे थे। लोकमान्य तिलक के पास इसका कोई जवाब नहीं था। रामधारी सिंह दिनकर इतने विद्वान, वो भी आर्य द्रविड़ थ्योरी के चंगुल में फंस गए, क्योंकि संस्कृति के चार अध्याय पढ़ेंगे। वेस्टर्न ने आर्य को हमेशा बाहर से दिखाया, और आज के जो हमारे ये कथाकार नए नए उभर रहे हैं, देवदत्त पटनायक जैसे, जो कहते हैं महाभारत तो पहले हुआ, रामायण बाद में, ये सब, और ये लंबा संघर्ष है, अट्ठारह सौ के चौंतीस पैंतीस के आसपास ये चला आ रहा है, तो ये संघर्ष चलता जाएगा। लेकिन उस वक्त हमारे विद्वान थे, दयानंद सरस्वती थे, विवेकानंद थे। जब पश्चिम की आहट पहली बार महसूस हुई तो आदि शंकर थे, उन्होंने हमारे उपनिषदों का उद्धार किया, उन पे भाष्य लिखे, ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखे, गीता पे भाष्य लिखे, और हिंदू धर्म को सुरक्षित संरक्षित करने के लिए मठों के आधार पे चार मठों की स्थापना की, अखाड़ों की रचना की। तो तब महापुरुष थे जिसकी वजह से हम बच गए। लेकिन आज, आज नरेंद्र कोहली जी पूछ रहे हैं अमीश त्रिपाठी से, अमीश बताओ तो सही कि हनु भैया के साथ सीता कब खेलती थी? अमीश बताओ तो सही कि कब सीता के चाचा ने सीता की जान लेनी चाहिए? कौन से महाभारत में पढ़ा तुमने? अमीश के पास कोई जवाब नहीं है। अमीश के पास एक जवाब है कि वो बेस्ट सेलर ऑथर है, उसकी किताब 20 लाख बिक जाती है।
इसलिए और हम पढ़ते हैं उसको क्योंकि हम अपने शास्त्रों में नहीं झांकने की हिम्मत रखते। हमें परीक्षा में कुंजी पढ़कर पास होने की आदत रही है, गुटखा पढ़कर पास होने की आदत रही है। पूरे साल हम नहीं पढ़ते और परीक्षा के एक रात पूरी रात जग के पढ़ते हैं। हमारी पूरी मानसिकता मैगी मानसिकता है, टू मिनट नूडल्स की मानसिकता है। हमें शॉर्ट में चाहिए क्योंकि हम शोध से गुजरना गुजरना नहीं चाहते, क्योंकि हम अध्ययन के इस पूरे विरासत से में झांकना नहीं चाहते। इसलिए हमें कोई अमीश, हमें कोई देवदत्त पट्टनायक, हमें कोई ये जो बर्थ ऑफ काली हैं जो लिखा अनीता, ऐसे लोग हमें बरगला ले जाते हैं और हम खुश होते हैं कि हमें हमारी संस्कृति को बाहर आ जा रहा है। नहीं, हमारी संस्कृति को डुबोने का प्रयास है। नहीं डूबेगी, लंबा प्रयास चलता रहा, डूबेगी नहीं, क्योंकि इसकी इसका जो रूट है बहुत मजबूत है, ये बरगद की तरह है। इसलिए भारत की संस्कृति में बरगद और पीतल, पीपल जो हमारे प्रतीक रहे हैं। बरगद की जड़ें जमीन की जितनी अंदर है, बरगद की जड़ें आसमान की तरफ भी उतनी ही गहरी है। ये भारत की संस्कृति है, लेकिन बचाने का दायित्व हम सब पर है। इसको मैं एक छोटी सी कहानी से अंत करूंगा आज का सोच को लेकर। प्रजापति के तीन संतान थे, एक मनुष्य, एक देवता, एक असुर। ये कहानी उपनिषदों से मैं आपको सुना रहा हूं। देवता ने जब शिक्षा ज्ञान हासिल कर लिया, ग्रहण कर लिया, तो पिता के पास गए। पिता, हमें आखिरी ज्ञान दीजिए। उन्होंने कहा द, द, अंग्रेजी का द नहीं, तब अंग्रेजी नहीं था, द। मनुष्य जब गए कि पिता, हे पिता प्रजापति, अब मुझे ज्ञान दीजिए, उन्होंने कहा द। और फिर असुर गए और उन्होंने कहा कि हे पिता, हमें ज्ञान दीजिए, उन्होंने कहा द। तीनों का द का ज्ञान दिया। देवताओं ने कहा, पिता मैं समझ गया कि आप क्या कहना चाहते हैं। हम देवता हैं, हम इंद्रियों के वशीभूत हैं, इसलिए आप कहना चाहते हैं कि हम अपने इंद्रियों का दमन करें। हमारे लिए द दमन से है। इसलिए पूरी भारत की जो विरासत है उसमें देवताओं से श्रेष्ठ मनुष्य को कहा गया है। देवता मनुष्य के रूप में जन्म लेने के लिए लालायित होते हैं, इसलिए विष्णु का अवतार होता है यहाँ राम के रूप में, एक मानव के रूप में, कृष्ण के रूप में, एक मानव के रूप में। हमारे जो देवताओं के राजा हैं इंद्र, वो इंद्रियों के राजा हैं, अर्थात वो पूरा इंद्रिय ही है। देवता सुख और आमोद प्रमोद के प्रतीक हैं। तो इसलिए प्रजापति ने उनको दिया ज्ञान द का। द यानी दमन, इंद्रियों का दमन। मनुष्य ने कहा, पिता मैं समझ गया कि आप मुझे क्या कहना चाहते हैं। हम मनुष्य हैं, हम लोभी हैं, और आप हमें कहना चाहते हैं द यानी दान, कि तुम इतने लोभी हो, मनुष्य जाति इतने लोभी है कि आपने देखा कि एक पृथ्वीराज चौहान को हराने के लिए जयचंद आ जाता है, एक जो आपने पद्मावत में आपने देखा होगा राजा रतन सिंह को हराने के लिए कोई एक उन्हीं का गुरु ब्राह्मण आ जाता है। तो मनुष्य में लोभ बहुत बड़ा गुण है, इसलिए द मनुष्य मतलब के लिए प्रजापति ने कहा दान, तुम दान करना सीखो, इससे तुम्हारे लोभ का परिमार्जन होगा। फिर असुर की बारी आई। पिता प्रजापति ने पूछा, तुमने अपना अर्थ समझा कि द मतलब क्या? असुर ने कहा, हाँ पिता, मैं समझ गया, मैं हम असुर हैं, हमारे अंदर क्रूरता है, इसलिए द मतलब दया। इसलिए हमें लोगों के प्रति दया भाव के साथ रहना रखना रहना चाहिए। जब हम कॉरपोरेट जगत में हम बड़े धन धनपति हो जाते हैं, हम जब धन पशु हो जाते हैं, हम जब लालू प्रसाद यादव हो जाते हैं, हम जब सोनिया गांधी राहुल गांधी हो जाते हैं, हम असुर की श्रेणी में आते हैं, जो पूरे अपने हिसाब से पूरी सिस्टम को चलाने की कोशिश करते हैं। असुर ने भी, जब आप दानव और देवता का कॉन्सेप्ट समझेंगे तो असुर अपने हिसाब से पूरी सृष्टि को चलाना चाहता था। असुर उस प्रवृत्ति का नाम है। तो कहा प्रजापति ने द मतलब दया, और बिहार पर दस साल लालू ने कोई दया नहीं की। सड़कों से लेकर अपहरण उद्योग तक, खून खराबे से लेकर छिनैती डकैती तक, असुर प्रवृत्ति ये है। इसलिए प्रजापति ने द का ज्ञान दिया। देवता हमारे अंदर हैं, मनुष्य हम हैं, असुर भी हमारे अंदर हैं। इसलिए द यानी दमन, द यानी दान, द यानी दया। लेकिन हम अपनी मूल पूरी परंपराओं से कट गए हैं, इसलिए आज ये असुर पौराणिक आख्यानों को बर्बाद करने के लिए पूरी तरह से पेन कॉपी लेकर किताबों के जरिए, ताकि 50 साल बाद पीढ़ी को पता चले कि किसी वाल्मीकि का रामायण नहीं, वो किसी अमीश त्रिपाठी का रामायण पढ़ रहा है, और अमीश त्रिपाठी का रामायण ही इक्ष्वाकु ही सच हो जाए। आज इतना ही। कभी-कभी मैं बस प्रयोग करता हूँ, कभी-कभी मैं फेसबुक ऑडियो से आ जाया करूँगा। मन होगा तो धर्म और आध्यात्म की ही बातें करूँगा, राजनीति तो मैं ऑफिस के अपने लाइफ से करता ही हूँ। और मेरी इच्छा है कि आप सब भी अपने शास्त्रों की ओर लौटें। दिक्कत आती हो तो आप मेरे साथ संवाद कर सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ, मैं इतना जानकार, ज्ञानी, अध्ययनशील इतना नहीं हूँ, लेकिन जो भी मेरे को थोड़ा सा भी माइनस में भी कुछ मुझे मिलता है तो मैं आप तक ले जाऊं। तो आप अपने समस्याओं का, और आप जानना चाहते हैं शास्त्रों में किस पुराण के जरिए, किस उपनिषद के जरिए, महाकाव्यों के जरिए, वेद की पूरी परंपरा, ये छोटे छोटे आम शब्दों में मैं कोशिश करूंगा कि समझें आप, ताकि कोई अमीश, ताकि कोई देवदत्त, ताकि ताकि कोई अनीता आपको हमको बरगला ना सके कि वाल्मीकि की रामायण में तो हनुमान बाद में आते हैं, वाल्मीकि की रामायण में तो जनक ऋषियों की परंपरा है, अमीश की इक्ष्वाकु में, मिथिला में जो उसकी सीरीज है उसमें जनक अपनी ही बेटी का हत्यारा साबित होता है। बस आज के लिए इतना ही। Thank you. मेरा ये प्रयोग कैसा लगा आप लोगों को बताइएगा जरूर। बस मेरा मन हुआ, बिना बताए आ गया, ऐसे कभी कभी होता है। Thank you so much, thank you.